दोस्तों आज हम पूरे भारत का Geography, ठीक, और वर्ल्ड Geography यानी भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल दोनों के बारे में इंपॉर्टेंट डेढ़ सौ क्वेश्चन, एक सौ पचास क्वेश्चन हम जानेंगे, जो कि विभिन्न आपके प्रतियोगिता एग्जाम में काम देंगे। ग्रुप डी से लेकर के एसएससी के सभी एग्जाम, चाहे आप नेवी, आर्मी, एयरफोर्स कोई भी एग्जाम हो, ठीक, सभी में काम देंगे। तो आइए डेढ़ सौ क्वेश्चन को करते हैं। और देखिए ये सभी एग्जाम इंपॉर्टेंट है, सभी पूछे गए हैं क्वेश्चन, ठीक। देखिए निम्नलिखित में सबसे छोटा महासागर कौन सा है? ठीक, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर। और सबसे बड़ा प्रशांत महासागर। दो नंबर, सतह क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो ताज़ा पानी की झील कौन सी है? सुपीरियर झील, ठीक, इसे लेक सुपीरियर भी कहते हैं। अब देखिए तीन नंबर क्वेश्चन, विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? सुंदरबन डेल्टा, जो कि पश्चिम बंगाल में है, ठीक, और यह गंगा ब्रह्मपुत्र नदी के मिलने से बनती है। चांद का गुरुत्वीय कर से खिंचाव कितना है? पृथ्वी के गुरुत्व के हिसाब का एक बट्टा छवा भाग है, ठीक, इसे ध्यान रखिएगा, एक बट्टा छवा भाग। अब देखिए हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन, हम सर्पिल यानी कि हम जिस गैलेक्सी में रहते हैं, गैलेक्सी मतलब होता है मांदाकिनी, वह मतलब कौन सा गैलेक्सी है? हम जिस गैलेक्सी में रहते हैं, ठीक ना, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं आकाश गंगा। कहीं कहीं पे इसे इंग्लिश में मिल्की वे भी कहा जाता है, तो इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन थ्री। हीराकुंड परियोजना, हीराकुंड एक बांध है, ठीक ना, हीराकुंड परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है और यह बांध किस नदी पे बनाया गया है? ठीक, तो यह महानदी पे बनाया गया है, जो कि महानदी कहाँ पे है? ओडिशा राज्य में है, ठीक, ओडिशा स्टेट। अब देखिए घाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? घाना पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में स्थित है। निम्नलिखित देश राजधानी को मिलाइए, ठीक, इनमें से कौन सा राजधानी गलत है? तो जेमे जो जमैका है इसका किंगस्टन होता है, सही है। न्यूजीलैंड का वेलिंगटन होता है, लेकिन उत्तर कोरिया का सियोल, उत्तर कोरिया का सियोल नहीं होता है, जबकि अफगानिस्तान का काबुल होता है, ठीक, तो ये हमारा थ्री नंबर गलत है, ठीक। अब देखिए बराबर की गुफाएं कहाँ हैं? तो बराबर की गुफाएं कहाँ हैं? बिहार में है, ठीक। अब देखिए एपिसेंटर शब्द का उपयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है एपिसेंटर शब्द का उपयोग? भूकंप के वर्णन के लिए। और भूकंप को किससे मापते हैं? तो रिक्टर पैमाना से, ठीक, या फिर रिक्टर स्केल जो बोलते हैं आप। अब देखिए इनमें से कौन सा राज्य भारत में ऊनी सामानों का सबसे बड़ा उत्पादक है? यानी कि किस राज्य में ऊन की वस्तुएं सबसे ज़्यादा उगाई जाती हैं? तो हरियाणा में, ठीक। अब देखिए बनिहाल किस राज्य का एक महत्वपूर्ण पहाड़ी दर्रा है और किसका है? तो यह है जम्मू कश्मीर का। बनिहाल किस राज्य का है? जम्मू कश्मीर का, ठीक, दर्रा है। देखिए तमिलनाडु का एक शहर है जिसे कलपक्कम कहते हैं। तमिलनाडु का कलपक्कम शहर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो वहाँ पे एटॉमिक पावर स्टेशन बनाएंगे, इसके लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। चौदह नंबर क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टाई मैदान है, कौन सा मैदान है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई मैदान, जो कि हमारे भारत में है, ठीक, पश्चिम बंगाल में। गिरते हुए जल से उत्पन्न बिजली को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है, ठीक। पंद्रह नंबर या तीन, रबड़ के प्रमुख बागान कहाँ पे हैं? यानी कि रबड़ के सबसे ज़्यादा बागान किस देश में है? मलेशिया में, ठीक, रबड़ के प्रमुख बागान।
सत्रह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक ना, और यह किस राज्य में है? कंचनजंगा जो है किस राज्य में है? सिक्किम में है और भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक, इसे ध्यान रखिएगा। बहुत लोग माउंट एवरेस्ट बोलते हैं, माउंट एवरेस्ट नेपाल की है, भारत की नहीं। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, पश्चिम तटीय पट्टी के दक्षिण प्रसार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? पश्चिम तटीय पट्टी के दक्षिण प्रसार को कौन सा तट कहा जाता है? इसे कहा जाता है मालाबार तट, ठीक, मालाबार तट कहा जाता है। भागीरथी और अलकनंदा नदियों, सॉरी भागीरथी और अलकनंदा नदियों कहाँ मिलती हैं, या फिर संगम हम बोल सकते हैं। भागीरथी और अलकनंदा अलकनंदा नदी का संगम कहाँ है? देवप्रयाग में है, जो कि यूपी में यानी कि उत्तर प्रदेश में है, ठीक, दोनों वहीं पे मिलते हैं। भारत में कौन सा राज्य कपास के लिए सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है? ठीक, कपास कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है? गुजरात करता है, ठीक। निम्नलिखित में से भारत की कौन सी नदी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती? तो कौन सी नदी नहीं निकलती है? गंगा नदी जो है नहीं निकलती है, ठीक। देखिए भारत भूमध्य रेखा से कितने डिग्री उत्तर में है? तो आठ डिग्री उत्तर में है, ठीक, भूमध्य रेखा से आठ डिग्री। और भारत में स्वर्ण क्षेत्र कितने हैं? तो तीन स्वर्ण क्षेत्र हैं, चार, ऑप्शन चार होगा, ठीक। निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है, यानी कि किस देश में सबसे ज़्यादा दूध पाया जाता है? तो भारत में, जबकि हम हमारे भारत में इतनी दूध की कमी है फिर भी यह सबसे बड़ा उत्पादन है। तो सोच रहे हैं कि अन्य देशों में कितनी दूध की कमी होगी। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे ऊंचा पठार है? तो पामीर का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, पामीर का पठार, ठीक। छब्बीस नंबर, भारत का कौन सा राज्य रबड़ का अग्रणी उत्पादक है? रबड़ सबसे ज्यादा किस राज्य में उत्पादन किया जाता है? केरल में, ठीक। भारत में कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत सिंचाई है? ठीक, सिंचाई की उपलब्धता कितने हैं? पैंतीस प्रतिशत भूमि में ही केवल सिंचाई की उपलब्धता है, पैंसठ प्रतिशत बंजर की जैसी है, पानी पानी नहीं मिल पाती है। पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? तो पृथ्वी की त्रिज्या है six point four into ten का पावर सिक्स मीटर, ठीक, ऑप्शन टू। निम्नलिखित में से भारत के किस संघ शासित प्रदेश यानी कि केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक प्रति किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज्यादा लोग पाए जाते हैं? बस यही सिंपल क्वेश्चन है। तो क्या है? दिल्ली में। दिल्ली में यहाँ पे एक किलोमीटर में लगभग दस हजार लोग रहते हैं, ठीक, दिल्ली में। और जबकि अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पे सत्रह आदमी रहते हैं एक किलोमीटर में, ये भी जान लीजिए, ठीक। कौन सा बंदरगाह शहर नर्मदा नदी के तट पर बसा है? कौन सा? ये भरूच शहर, ठीक, जो नर्मदा नदी के तट पर बसा है, यह एक बंदरगाह भी है, ठीक। मुंडा और संथाल जनजातियां किस राज्य की निवासी हैं या किस राज्य में निवास करती हैं? तो झारखंड राज्य में निवास करती हैं, झारखंड जो कि बिहार से अलग हुआ है, ठीक। किस स्थान पर जमशेदजी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना हुई थी? कहाँ पे? जमशेदपुर में। इस कंपनी में मेरी एक जॉब भी लगी थी जो कि मैं किसी कारण मिस कर गया था, ठीक, जमशेदपुर में टाटा आयरन में, ठीक। भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक एवं पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? तो यह है गुजरात राज्य में स्थित है। जामनगर एक शहर है इनका, जामनगर शहर और गुजरात राज्य, ठीक, ऑप्शन वन। सूर्य ग्रहण कब होता है? बस सिंपल जानिए कि सूर्य ग्रहण कब होता है, जब चंद्रमा बीच में आ जाती है, तो चंद्रमा बीच में आ जाती है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाती है, ऑप्शन वन होगा, ठीक। सूर्य और पृथ्वी के बीच कौन आ जाता है? चंद्रमा, तब क्या हो जाता है? सूर्य ग्रहण, ठीक। रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच में होती है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा पाई जाती है बॉर्डर में, ठीक। भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर में कौन सी रेखा है? रेड क्लिफ, यह अहमदाबाद में पूछा गया है। पश्चिम भारत में थार मरुस्थल के विद्यमान होने का सबसे तर्कसंगत या फिर युक्ति संगत स्पष्टीकरण क्या है? तो मतलब वहां पे रेगिस्तान क्यों है, इसका स्पष्टीकरण सबसे ज्यादा तर्क कौन देता है? यह देता है ऑप्शन वन। गंगा की घाटी की ओर बहने वाली वृष्टि करने वाली हवाओं के मार्ग में अरावली पर्वत पहाड़ी अवरोध डालती है, यानी कि जो अरावली पर्वत है उससे गंगा की जो हवाएं बहती हैं वो उनका विरोध करती हैं, उस ओर जाने नहीं देती हैं, ठीक। तो ऑप्शन वन होगा। किस बांध के निर्माण को लेकर तमिलनाडु और केरल के बीच विवाद है? यानी कि तमिलनाडु और केरल के बीच ना झगड़ा चलता है, किस बांध को लेकर के? मुल्ला पेरियार बांध, मुल्ला पेरियार बांध, और ये अधिकतर भाग जो है इसका केरल में आता है, मुल्ला पेरियार बांध का, ठीक। अब देखिए, वायु अथवा जल के द्वारा भूमि की ऊपरी सतह का निष्कासन क्या कहलाता है? वायु तथा किसी कारण से भी भूमि की ऊपरी सतह का हटना क्या कहलाता है? मृदा क्षरण कहलाता है। सिंपल सा नॉलेज एकदम। निम्नलिखित में से किस जोड़े का सही मिलान किया गया है? तो किस जोड़े का सही मिलान किया गया है? झारखंड कोयला, जो झरिया है यह कोयला के लिए प्रसिद्ध है, बस इसी का एक सही मिलान किया गया है, बाकी सभी गलत है। झरिया कोयला, ठीक। चालीस नंबर देखिए, सूर्य और पृथ्वी के मध्यमान दूरी के मापदंडों में मापी जाती है, किससे मापी जाती है? किसी भी प्रकाश वर्ष से मापी जाती है, ठीक। प्रकाश वर्ष से बाकी सभी ग्रहों की दूरी भी मापी जाती है, चाहे सूर्य पृथ्वी हो चाहे पृथ्वी मंगल हो, किसी भी ग्रहों की दूरी प्रकाश वर्ष से मापी जाती है, ठीक। तो चालीस का वन। सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो आपको मालूम ही होगा बृहस्पति है। वैज्ञानिकों के विश्वास के अनुसार ब्रह्मांड का सृजन इनमें से किसके कारण हुआ है? किसके कारण हुआ है? किसके कारण हुआ है? तो महाविस्फोट के कारण हुआ है, इसे बिग बैंग भी बोलते हैं, ठीक। महाविस्फोट, ऑप्शन थ्री। इनमें से किस प्रमुख समुद्री बंदरगाह से हमारे विदेशी व्यापार सबसे ज्यादा परिणाम का संचालन होता है? किससे होता है? मुंबई से, ठीक। मुंबई से बहुत सारे जो है पोर्ट आते हैं, यानी कि जल जहाजें आती हैं। मध्य प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? मध्य प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? दस, पूरा पूरे दस राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में। ब्राजील में विस्तरणीय कॉफी बाग, यानी कि ब्राजील के जो बड़े बड़े कॉफी के बागान हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है फेजेंडास, ठीक। फेजेंडास एक शब्द है, उन्हें बड़े बड़े कॉफी के बागानों को फेजेंडास कहा जाता है। देखिए विविधता है, क्या है?
एक ही प्रकार के प्रजाति के व्यक्तियों के बीच अंतर, ऑप्शन टू माता, एक ही माता पिता के संतानों के बीच अंतर, ऑप्शन थ्री माता और संतानों के बीच अंतर, ये तीनों हो जाएगा उपरोक्त डी, ठीक, ये तीनों ही विविधता कहलाती हैं। देखिए निम्न में से किस राज्य में न्यूनतम वार्षिक बरसात होती है? तो आप लोग को मालूम ही होगा राजस्थान, क्योंकि यहाँ पे हमेशा क्या होती है, यहाँ पे चारों ओर तो बालू ही बालू है, यानी कि रेगिस्तान है, ठीक। देखिए केरल राज्य इनमें से किसकी अनुपस्थिति से सुस्पष्ट नजर आता है? केरल राज्य में क्या नहीं है? तो कोयला नहीं है, जिसके कारण यह सुस्पष्ट एकदम क्लियर नजर आता है। इनमें से कौन से खनिज से भारत आत्मनिर्भर नहीं है, यानी कि वह दूसरे देशों से मंगाता है? कौन सा खनिज? तांबा, तांबा वह दूसरे देशों से मंगाता है। देखिए वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो तरंगों को, रेडियो तरंगे जो हम फोन में बात करते हैं या फिर मोबाइल कंप्यूटर जितने भी चलाते हैं, ठीक, इंटरनेट सारे, वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो तरंगों को पृथ्वी की सतह पर वापस परावर्तित करती हैं? कौन सा मंडल करता है? तो यह करता है हमारा आयन मंडल, ठीक, आयन मंडल करता है। यहीं पे सारे जो है सैटेलाइट वगैरह रखे जाते हैं आयन मंडल में। देखिए बृहस्पति के ज्ञात उपग्रहों की संख्या कितनी है? बृहस्पति के कितने उपग्रह हैं? 67 उपग्रह हैं, ऑप्शन फोर। देखिए बावन नंबर क्वेश्चन, भूमध्य सागरीय प्रकार की जलवायु, यानी कि भूमध्य सागर में जो जलवायु पाई जाती है वो किसके लिए उपयुक्त मानी जाती है? ठीक, तो धान के लिए, चावल के लिए, गेहूं के लिए या फल के लिए? तो फल के लिए, ऑप्शन वन होगा, ठीक, फल के लिए उपयुक्त होती है भूमध्य सागर की जलवायु। उस राज्य का नाम बताएं जो मसालों के लिए प्रसिद्ध है। भारत का कौन सा राज्य मसालों के लिए प्रसिद्ध है? तो केरल, केरल राज्य मसालों के लिए प्रसिद्ध है, फेमस, इसीलिए यहीं पे आया था कालीकट बंदरगाह। कौन? वही जो भारत से ले गया है, आप नाम गेस कीजिएगा, ठीक। देखिए दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? 22 दिसंबर को होता है, 22 दिसंबर को, ठीक, दक्षिणी गोलार्ध में। निम्नलिखित में से किस पद का संबंध वैश्विक गर्माहट की घटना के साथ नहीं है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के साथ नहीं है? तो इसका ई आई नीनो प्रभाव का संबंध कोई भी किसी भी प्रकार से नहीं है, ठीक, ग्लोबल वार्मिंग से। बांग्लादेश का ढाका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, और यह जूट उत्पादन यहाँ पे होता है, काफ़ी मात्रा में जूट उत्पादन होता है, ठीक, जिसके लिए फेमस है पूरे वर्ल्ड में। निम्नलिखित में से कौन सी गर्म समुद्री धारा है? तो ये कुरोसियो जो है ना, गर्म समुद्री जलधारा है। देखिए अंठावन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बागान कृषि का एक उदाहरण है? तो चा, चावल का बागान नहीं होता है, गेहूं का भी बागान नहीं होता है, सब्जी का भी बागान नहीं होता है, जबकि कॉफ़ी का बागान होता है। तो अंठावन इसका अंठावन का थ्री होगा, ठीक, फिफ्टी एट का थ्री। स्वेज नहर भूमध्य सागर को किस सागर से जोड़ती है? तो लाल सागर से जोड़ती है, ठीक, मेरा भी नाम सागर है, ठीक ना, इसे याद रह जाता है ये बहुत इजीली, ठीक। देखिए झरिया कोयला क्षेत्र, झरिया कोयला क्षेत्र कोलफील्ड कहाँ स्थित है? झारखंड में स्थित है, यहाँ पे मैं गया हूँ भाई, ठीक।
एक बागानी फसल है, कौन सा एक बागानी फसल है? तो चाय एक बागानी फसल है, ऑप्शन थ्री। फरक्का सिंचाई परियोजना किस राज्य में है? तो यह पश्चिम बंगाल में है, ठीक। फरक्का के लिए कई विवाद भी हुए हैं। फरक्का सिंचाई परियोजना किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल में। अब देखिए तिरसठ नंबर, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? तो भाखड़ा नांगल की बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? सतलज नदी, यहाँ पे सतलुज होगा, ठीक, सतलुज नदी पर। रिहंद परियोजना किस नदी पर है? यह रिहंद नदी पर है, जो कि उत्तर प्रदेश में है, ठीक, रिहंद नदी। डोडा बेट्टा चोटी किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? डोडा बेट्टा चोटी किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? यह नीलगिरी में है, ठीक। डोडा बेट्टा चोटी किस में है? नीलगिरी में। अब देखिए छियासठ नंबर, यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रीय राजमार्ग का प्रयोग करते हुए दिल्ली, अंबाला, अमृतसर से भारत पाक यानी कि भारत पाकिस्तान की सीमा की यात्रा करना चाहे तो उसे किस राष्ट्रीय राजमार्ग का पकड़ना होगा? उसे एन एच वन यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग एक से चलना होगा, ठीक। देखिए एशियाई शेरों के लिए विख्यात गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? एशियाई शेर को कहाँ रखा जाता है? गिर राष्ट्रीय उद्यान में, गिर नेशनल पार्क में। और ये किस राज्य में है? यह है गुजरात राज्य में, ठीक। देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन, के कटाव, किसके कटाव के कारण पॉट होल क्रिया दृष्टिगोचर होती है? पॉट होल क्रिया किसके कारण होती है? नदी के कटाव के कारण, ठीक। देखिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो यह है फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान आपके उत्तराखंड राज्य में, जो कि काफ़ी फेमस एरिया है। आप एक बार घूमने का मौका मिले तो जरूर घूमिएगा, ठीक ना, काफ़ी अच्छा जगह है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में चीड़ के वृक्ष पाए जाते हैं? चीड़ के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? शंकुधारी वनों में, इसे टेगा भी कहते हैं, शंकुधारी वनों को टेगा भी कहा जाता है, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा परतदार पर्वत का एक उदाहरण है? तो परतदार पर्वत का उदाहरण है साल्ट पर्वत, ठीक, साल्ट पर्वतमाला। निम्नलिखित में से किसे नीला ग्रह कहा जाता है? तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, ठीक है ना, क्योंकि इसके तीन भाग में पानी ही पानी है। उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो यह है इलाहाबाद में, जो कि उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा स्रोत पर्यावरण अनुकूल है, ठीक, और इससे प्रदूषण नहीं फैलता है या फिर नहीं बढ़ता है? कौन? पवन ऊर्जा से। पवन ऊर्जा से बिल्कुल भी प्रदूषण नहीं होता है। भारत का सबसे घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? यानी सबसे ज़्यादा आदमी कहाँ पाए जाते हैं? तो बताए थे दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली दिल वालों की, ठीक ना, यानी कि भारत का राजधानी है भाई, तो जनसंख्या तो होगी ना। देखिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी पर होने वाले अधिकांश भूकंपों के लिए उत्तरदायी रिंग ऑफ फायर एक स्थान का नाम है और यहीं पे सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं। और यह किस महासागर में है? तो यह प्रशांत महासागर में है, जो कि सबसे बड़ा महासागर में है, ठीक, यहीं पे सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? तो भारत का कौन सा राज्य नेपाल के साथ नहीं जुड़ा हुआ है? इनमें से देखिए उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या बिहार। तो बिहार जो है आपका, सॉरी हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश जो है नेपाल के साथ नहीं मिला है, लेकिन उत्तराखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ साझा करते हैं, ठीक, सीमा। मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, किस देश में सबसे ज्यादा मछली उत्पादन किया जाता है? जापान में, ठीक। चंद्रग्रहण इनमें से किस परिस्थिति में होता है? चंद्रग्रहण कब होता है? जब पृथ्वी बीच में आ जाती है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में जब पृथ्वी आ जाती है, तो इसका आंसर होगा सी, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, ठीक, तब होता है चंद्रग्रहण। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षीय खिंचाव न्यूनतम होता है, कितना होता है? पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षीय खिंचाव सबसे कम कहाँ होता है? एक्सोस्फीयर यानी कि बाह्यमंडल, इसे इंग्लिश में लिखा गया है, इसका हिंदी होगा बाह्यमंडल, ठीक। पृथ्वी में होते हैं ना पांच मंडल, उसी में बाह्यमंडल सबसे कम वहां पे होता है गुरुत्वाकर्षण। पृथ्वी के भूपट्टी में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व है? यानी कि भूपट्टी में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है? सिलिका, ऑप्शन टू, सिलिका सबसे ज्यादा पृथ्वी के भूपट्टी में पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? खरीफ फसल कौन सी नहीं है? तो मक्का भी है, चावल भी है, कपास भी है खरीफ फसल, लेकिन जो एक रबी फसल है, तो यह इसका आंसर होगा फोर, ठीक। पालघाट निम्न रेलवे में से किसका एक मंडल है? तो दक्षिण रेलवे का एक, साउथ रेलवे जो है उसका एक मंडल है पालघाट, ठीक। देखिए चौरासी नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या न्यूनतम है? सबसे कम जनसंख्या किस केंद्र शासित प्रदेश की है? लक्षद्वीप की, बिल्कुल कम है, ठीक, क्योंकि इसका ही एरिया चौंतीस किलोमीटर है, मात्र चौंतीस किलोमीटर का लक्षद्वीप है, तो इसमें आदमी कितने रहेंगे भाई बोलिए, ठीक ना। देखिए पचासी नंबर क्वेश्चन, ककोलत जलप्रपात निम्न में से किस राज्य में है? ककोलत जलप्रपात किस राज्य में है? तो यह है बिहार राज्य में, ठीक, बिहार राज्य में। अब देखिए छियासी नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी देशांतर रेखा भारत की मानक सेवाएं को निर्धारित करती है? तो बिरासी पॉइंट फाइव ई यानी कि उत्तर, ठीक, ईस्ट, बिरासी सॉरी ईस्ट मतलब पूर्व होता है, बिरासी पॉइंट फाइव पूर्वी जो है यह भारत की मानक समय है, ऑप्शन फोर। निम्नलिखित नदियों में से किस पर नागार्जुन सागर का बांध बना है? नागार्जुन सागर का बांध किस नदी पर बना है? तो यह बना है आपके कृष्णा नदी पर, ठीक, जो कि साउथ यानी कि दक्षिण में बहती है, ठीक। देखिए निम्न राज्यों में से किसे भारत का अत्यधिक बाढ़ अधिमुख राज्य माना जाता है? यानी कि सबसे ज्यादा बाढ़ किस राज्य में आते हैं? तो बिहार में आते हैं, ठीक ना। यहाँ पे कोसी नदी और जो गंगा नदी है काफी ज्यादा बाढ़ लाते हैं, बिहार को पूरे उठा पुठा के ले जाते हैं। देखिए 89, पृथ्वी द्वारा एक संपूर्ण परिक्रमा में लिया गया सटीक समय है, यानी कि एक वर्ष में कितने दिन होते हैं और कितने घंटे? तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे, और यही छः घंटे चार वर्ष में चौबीस घंटे हो जाते हैं, जिसके कारण फरवरी जो है उनतीस दिन का हो जाता है। चौबीस घंटा यानी कि एक दिन बढ़ गया, उसी को फरवरी कहा जाता है, लीप वर्ष, ठीक ना। देखिए अब यहाँ पे आता है डीजल लोकोमोटिव वर्क कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है वाराणसी में, और वाराणसी है उत्तर प्रदेश में, ठीक। तो इसका ऑप्शन होगा फोर आंसर।
निम्नलिखित राज्य में से कौन सा सार्वजनिक सीमा का भाग राजस्थान से नहीं लिया गया है? यानी कि सिंपल सा कहना है कि किसका जो एरिया है बॉर्डर वो राजस्थान के साथ नहीं मिलता है। किसका नहीं मिलता है? पंजाब का, हरियाणा का, उत्तर प्रदेश का या उत्तराखंड का? तो उत्तराखंड का एरिया नहीं मिलता है राजस्थान के साथ, जबकि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश का एरिया मिलता है। ठीक, उपजाऊ गंगा मैदान समृद्ध मिट्टी से बना है। उपजाऊ गंगा मैदान किस मिट्टी से बना है? तो कछारी मिट्टी से बना है। ठीक, ऑप्शन थ्री। टिहरी बांध किस नदी पर निर्मित है? टिहरी बांध किस नदी पर निर्मित है? भागीरथी नदी पर निर्मित है टिहरी बांध। ठीक, देखिए केनियन दर्रा, केनियन एक दर्रा है का निर्माण होता है, केनियन दर्रा का निर्माण होता है किससे होता है? तो केनियन दर्रा का निर्माण होता है नदी द्वारा। किससे होता है? नदी द्वारा। नदी एक बहती है जो कि पहाड़ को और छेदते हुए जाती है, उसे दर्रा कहा जाता है। ठीक, देखिए ऐश्वर्या तेलांचल भारत के किस राज्य में स्थित है? ऐश्वर्या तेलांचल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह है आपके राजस्थान राज्य में स्थित। ठीक, अब देखिए जनगणना 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य में बाघों की संख्या सबसे ज्यादा है? तो कर्नाटक में बाघों की संख्या सबसे ज्यादा है 2011 के अनुसार। 2021 के अनुसार क्या होगा वो मालूम नहीं, ठीक ना। मुल्लो पेरियर बांध कहाँ स्थित है? तो मुल्लो पेरियर बांध वही बांध है जिसके कारण तमिलनाडु और केरल लड़ पड़ते हैं और इसका अधिकांश भाग केरल में जाता है, तो इसका आंसर होगा टू। ठीक, बेरोमीटर पठन, बेरोमीटर पठन जो है अचानक नीचे गिर जाती है, तो इसका मतलब क्या समझे? इसका मतलब समझे कि आंधी आ गया। ठीक, बेरोमीटर अचानक से जो कांटा नीचे गिर जाता है तो इसका मतलब होता है कि आंधी आने वाला है। भारत के किस राज्य में सियाल कूची वस्त्र उद्यान स्थित है? भारत के किस राज्य में सियालकुची वस्त्र उद्यान स्थित है? तो यह है आपका असम में। ठीक, ये पार्क है। ठीक, देखिए 100 नंबर क्वेश्चन, जोगबनी, विराटनगर एवं जयनगर, बिजलपुरा, ये सब शहर का नाम है, ठीक ना। बर्दी बस लाइनें भारत को जोड़ती हैं, किस देश से जोड़ती हैं? तो ये जोड़ती हैं नेपाल को, भारत को नेपाल से जोड़ती हैं। नेपाल आप बिना किसी मतलब कोई वीजा पासपोर्ट के भी जा सकते हैं, तो जाइए एक बार नेपाल घूम के आइए, मौका मिले तो। देखिए 101 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में तीस्ता ऊर्जा जल विद्युत परियोजना को स्थापित करने का प्रस्ताव है? किस राज्य में है तीस्ता ऊर्जा जल विद्युत परियोजना? तो यह है आपका सिक्किम राज्य में। ठीक, अब देखिए 102 नंबर क्वेश्चन, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर को क्या कहते हैं? स्वेज नहर, अभी हम लोग पढ़े हैं, ठीक ना। देखिए लाल मृदा भारत के विभिन्न भागों में पाई जाती है, इसके लाल रंग का मुख्य कारण क्या है? तो इसका लाल रंग का होता है मुख्य कारण फेरिक ऑक्साइड। ठीक, एक 103 का तीन ऑप्शन होगा, ठीक आंसर। देखिए 104 का खेतड़ी जो है तांबे की खान है और यह किस राज्य में स्थित है? यह है राजस्थान में स्थित, ठीक। खेतड़ी एक शहर का नाम है और तांबा खान है वहाँ पे, और यह राजस्थान राज्य में है। देखिए कोंकण रेलवे निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर निकलती है? तो अगर आपको मालूम होगा कि कोंकण तट कहाँ पे है तो गोवा में है, ठीक। तो यहाँ पे हो जाएगा इसका आंसर टू, गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरल से होकर कोंकण रेलवे निकलती है, ठीक। अब देखिए भारत का पहला समुद्री अभयारण्य जिसकी सीमा से प्रवाल भित्ति, डॉल्फिन यानी कि मछली है, ठीक है, मोलस्क, कछुए और विभिन्न प्रकार के समुद्री पक्षी पाए जाते हैं, यह कहाँ स्थित है? यह कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है लक्षद्वीप पर, ठीक। लक्षद्वीप भारत का एक छोटा सा द्वीप है। देखिए 107, निम्न में से कौन सा शहर उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय है? उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? इलाहाबाद। यह क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया, ध्यान रखिएगा। निम्न में सीमा गुजरात से नहीं जुड़ी है, किस राज्य की सीमा गुजरात से नहीं जुड़ी है? तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का तो जुड़ा है, ठीक। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश भी जुड़ा है। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का भी जुड़ा है। राजस्थान, राजस्थान का भी जुड़ा है। तो कौन सा गुजरात से नहीं जुड़ा है? उत्तर प्रदेश नहीं जुड़ा है वास्तव में, ठीक ना। यह राजस्थान से जुड़ता है लेकिन गुजरात से नहीं जुड़ता है। उत्तर प्रदेश इसका आंसर होगा ए, ठीक। केरल में तट नारियल के वृक्षों के साथ रे-, रेखांकित खूबसूरत बैक वाटर है, क्या है? फिर से केरल में एक तट है, ठीक ना, उस तट का नाम क्या है जहाँ पे नारियल के बहुत सुंदर सुंदर वृक्ष पाए जाते हैं? उसका नाम है मालाबार तट, ठीक, मालाबार तट। देखिए 110, पृथ्वी पर सूर्य की किरणें लगभग कितने मिनट में पहुंचती हैं? यह पहुंचती हैं लगभग 8 मिनट में, ठीक, पृथ्वी पर। अब देखिए फोबोस और डिमोस दो उपग्रह हैं, क्या है? दो उपग्रह हैं। यह किस ग्रह के उपग्रह हैं? तो यह मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, फोबोस और डिमोस। सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह कौन सा है? तो यह बुध है, ठीक ना। अब देखिए निम्न में से कौन सा ग्रह सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा सबसे ज्यादा समय में लगाता है, यानी कि अधिकतम समय में लगाता है? कौन लगाता है? बृहस्पति, ठीक, क्योंकि इसका एरिया बहुत बड़ा है। अब देखिए यहाँ पे 114, वायुमंडल में किस स्तर में ओजोन पाई जाती है? वायुमंडल में किस स्तर में ओजोन पाई जाती है? कहाँ पे ओजोन पाई जाती है? यानी कि ट्रोपोस्फेयर, यहाँ पे ये इंग्लिश से लिख दिया है, मैं हिंदी से आपको बता देता हूँ। इसका आंसर होगा ट्रोपोस्फेयर, यानी कि जो है क्षोभ मंडल, ठीक, क्षोभ मंडल में वायुमंडल के स्तर की ओजोन पाई जाती है। सॉरी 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 मैं क्वेश्चन को फिर से रिपीट करता हूँ। वायुमंडल के किस स्तर में ओजोन पाई जाती है? जो ओजोन पाया जाता है, ओजोन परत, वह किस मंडल में पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा थर्मोस्फीयर। इसका हिंदी नाम होता है आयन मंडल, ठीक। ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? आयन मंडल में, यानी कि थर्मोस्फीयर, ठीक। ये इंग्लिश देते थे इसलिए मैं कंफ्यूज हो गया थोड़ा। देखिए 115 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गंगा नदी की अधिकतम लंबाई को शेयर करता है? यानी कि किस राज्य में सबसे ज्यादा गंगा नदी सबसे ज्यादा किस राज्य में बहती है?
तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के लगभग सभी इलाकों में गंगा नदी बहती है, ठीक। अब देखिए, मैकमोहन रेखा को निम्न में से किन दो देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा कहा जाता है? तो भारत और चीन जो है ना, भारत और चीन, ऑप्शन टू, भारत और चीन की रेखा को मैकमोहन रेखा कहा जाता है। भारत और चीन के बॉर्डर को मैकमोहन रेखा कहा जाता है, ठीक। विश्व की छत किस पठार को कहा जाता है? तो पामीर की पठार को विश्व की छत कहा जाता है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा पठार भी है, ठीक। अब देखिए, निम्न में से किसे विश्व की छत कहा जाता है? तो इसे हम पढ़ लिए पामीर का पठार, ठीक। एक सौ सत्रह हो गया। अब देखिए एक सौ अठारह, निम्न में से कौन सा राज्य चीन की सीमा को नहीं छूता? कौन सा राज्य चीन की सीमा को नहीं छूता? तो सिक्किम छूता है भाई, सिक्किम चीन से सटा है। जो अरुणाचल प्रदेश वह भी चीन से सटा है, उत्तराखंड भी चीन से सटा है, लेकिन बिहार जो है चीन से नहीं सटा है, यह नेपाल से सटा है बिहार, ठीक। तो इसका आंसर होगा वन। देखिए एक सौ उन्नीस, टाइटन सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है, किसका है टाइटन प्राकृतिक उपग्रह? तो यह है शनि का उपग्रह। टाइटन एक ग्रह उपग्रह यानी कि चंद्रमा जैसा, यह शनि का एक उपग्रह है, ठीक, शनि ग्रह का। एक सौ बीस, भारत में वर्षा किस कारण नहीं होती है? तो चक्रवात के कारण कभी भी भारत में वर्षा नहीं होती है। एक सौ इक्कीस नंबर, भारत में ग्रीष्म मानसून का सामान्य सीधा प्रवाह है, किससे होता है? तो यह इसका आंसर हो जाएगा आपका थ्री, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, ठीक। मानसून किससे कैसे आता है? दक्षिण पश्चिम, उसके बाद उत्तर पूर्व, ठीक, ऑप्शन थ्री। किसने महाविस्फोट बिग बैंग जो हम कहा जाता है कि हमारी जो दुनिया बनी वह महाविस्फोट के कारण बनी, बिग बैंग के सिद्धांत के कारण बनी, तो इसको प्रतिपादन किसने किया, सिद्ध किसने किया? तो इसका सिद्ध किया था एडविन हब्बल, ठीक, एडविन हब्बल ने। यह एक महान वैज्ञानिक थे एडविन हब्बल। देखिए एक सौ तेईस number question, Montreal Montreal protocol की सुरक्षा एक संबंधित है। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एक कमेटी हुआ, मीटिंग हुआ समझ लीजिए, यह किससे संबंधित है? यह संबंधित है हमारे ओजोन परत से, कि ओजोन परत का क्षय होता है इसलिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक। भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ऑप्शन वन, ठीक। पच्चीस नंबर, निम्न में से भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है, इसकी लंबाई है पच्चीस सौ दस किलोमीटर, ठीक। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा। अब देखिए ये जो गंगा नदी है ना, इसे बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, इसे भी जान लीजिए। एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस मिट्टी से मिट्टी में खेती करना बहुत सख्त है? यानी कि किस मिट्टी में बहुत खेती करना बहुत सख्त मानी जाती है? तो किस मिट्टी को? काली मिट्टी, और इस काली मिट्टी में ही कपास का उत्पादन होता है, ठीक। अब देखिए एक सौ सत्ताईस नंबर, कौन सा भारतीय हवाई अड्डा विश्व का सबसे व्यस्त एकल रनवे हवाई अड्डा बन गया है? तो ये छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि मुंबई में है, ठीक ना, यह सबसे ज़्यादा रनवे का बन गया है। अब देखिए 128 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कायांतरित शैल है? तो संगमरमर, संगमरमर, ठीक ना, इसका आंसर होगा संगमरमर। निम्नलिखित में से कौन सा कायांतरित शैल है? संगमरमर है, ठीक ना। अब देखिए क्षोभ मंडल, इसे हम इंग्लिश में ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। क्षोभ मंडल पृथ्वी की सतह से कितना किलोमीटर तक फैला है? क्षोभ मंडल कितना किलोमीटर तक फैला है? 16 किलोमीटर तक। इसका ऑप्शन होगा 2। हिमालय पर्वत का भारतीय क्षेत्र में उच्चतम शिखर है। जो हिमालय पर्वत है यह दो देशों में फैला है, भारत और नेपाल। और भारत का जो एरिया आता है गॉडविन स्टीन सबसे ऊंचा आता है, ठीक। तो इसका आंसर होगा 3, Godwin Austen. Mount Everest Nepal में आता है, भारत में नहीं आता है भाई माउंट एवरेस्ट। बहुत से लोग धोखे में रहते हैं कि माउंट एवरेस्ट आता है, माउंट एवरेस्ट नहीं आता है, गॉडविन स्टीन आता है, ठीक ना। निम्नलिखित में से कौन सा गेहूं का मुख्य उत्पादक है? गेहूं का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश काफी चीजों में आगे रहता है भाई, ठीक ना। दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्य मुख्यालय कहाँ पे है? दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय है हुबली में, ठीक, काफी बड़ा शहर है हुबली। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का उच्चतम शिखर है, उच्च, मतलब वहां पे के सबसे बड़े पहाड़ कौन से हैं बस, तो सैंडल शिखर, सैंडल मानिए ना कि जो जूती का जो सैंडल होता है ना उसे से याद रखिए, सैंडल शिखर, ठीक, सैडल होता है तो हम सैंडल बोलते हैं इसको, सैडल शिखर, इसका ऑप्शन होगा 2। निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी नदी है? विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील। लेकिन बड़ी नदी बोले तो अमेजन होगा। बड़ी और लंबी अलग अलग होता है, ठीक है ना, फर्क समझिए। सबसे लंबी नदी नील और सबसे बड़ी नदी अमेजन, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किसे सांध्य तारा कहा जाता है? यानी कि शाम का तारा किसे कहा जाता है? शुक्र को, वीनस को, ठीक, शुक्र यानी कि वीनस, ऑप्शन 1। लोनार झील, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो लोनार झील आपको मालूम ही होगा, यह है आपके महाराष्ट्र में स्थित, ठीक। देखिए कंडाला जो एक महत्वपूर्ण टायर्ड बंदरगाह है वह राज्य में स्थित है। किस राज्य में स्थित है कंडाला? तो कंडाला गुजरात में स्थित है, ठीक ना, एकदम समुद्र के किनारे स्थित है। रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा है यह किस राज्य में स्थित है? यह सिक्किम में स्थित है रोहतांग दर्रा, ठीक। सॉरी सॉरी सॉरी, इसका मुझे थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, लेकिन इसका हिमाचल प्रदेश होगा, ठीक। रोहतांग दर्रा जो है किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में, हाँ पक्का हिमाचल प्रदेश में होगा, ठीक। देखिए नंदा देवी जीवमंडल रिजर्व है, नंदा देवी जीवमंडल रिजर्व कहाँ पे है? तो इसका आंसर होगा आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य। निम्न में से किस ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है? आपको मालूम ही होगा मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है। क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल के हिसाब से आपको मालूम ही होगा राजस्थान, और जनसंख्या के हिसाब से यूपी, ठीक ना। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो गिर राष्ट्रीय उद्यान है गुजरात में, जो कि यहाँ पे एशियाई शेरों को रखा जाता है। निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती? तो बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी नहीं गिरती? ब्रह्मपुत्र बंगाल की खाड़ी में गिरती है, गंगा भी गिरती है, गोदावरी भी गिरती है, लेकिन नर्मदा नदी जो है बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती। तो इसका ऑप्शन होगा वन। एक सौ चौवालीस, वोल्टेयर किस रेलवे का एक मंडल है? तो दक्षिण तटीय रेलवे का एक मंडल है वोल्टेयर। ठीक, अब देखिए पैंतालीस नंबर, वायुमंडल की कौन सी परत पृथ्वी की सबसे निकट है? वायुमंडल की कौन सी परत पृथ्वी की सबसे निकट है? तो वायुमंडल की कौन सी परत पृथ्वी की सबसे निकट है? क्षोभ मंडल, इसका ऑप्शन होगा टू, जिसे इंग्लिश में ट्रोपोस्फेयर भी बोलते हैं। ठीक, पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है कौन है? पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह पृथ्वी के सबसे सामने है शुक्र ग्रह। ठीक, ऑप्शन थ्री। भूमध्य रेखा के समांतर खींची गई रेखाओं को कहा जाता है अक्षांश। ठीक, और जो लंबे लंबे लाइन खींचे जाते हैं उसे कहा जाता है देशांतर। ठीक, भारतीय मानक समय, इसका आंसर होगा अक्षांश। ठीक है ना, भारतीय मानक समय संबंधित है, किससे संबंधित है भारतीय मानक समय? एक सौ बिरासी, मतलब एक सौ बिरासी, एक सौ साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर से संबंधित है। ठीक है, यह इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है। ठीक, इलाहाबाद शहर है, वहाँ के नैनी एक जगह है, वहाँ से लिया गया है भारत का मानक समय। विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भारत के हिस्से में है? विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा भारत में है? तो 2.4% हिस्सा जो पूरे विश्व का भारत में है, लेकिन यहाँ का 16% जनसंख्या निवास करती है भाई। विश्व की 16% जनसंख्या निवास करती है भारत में, ठीक ना, यह चीज जान लीजिएगा। 150 नंबर अंतिम क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील का नाम बताएं। भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील क्या है? वुलर झील, वुलर झील, ऑप्शन थ्री। तो दोस्तों मैंने आपको 150 क्वेश्चन दिए हैं Geography के, यानी कि भूगोल के, जो कि भारत और विश्व भूगोल से संबंधित हैं। ये सभी एग्जाम किसी न किसी रेलवे से पूछे गए हैं। तो यह ग्रुप डी, NTPC, SSC, ठीक है ना, और आर्मी, नेवी, air force, BSF, CSF, जितना भी एग्जाम है ना सभी के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों को शेयर कीजिएगा, जो भी दोस्त कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी पता चले कि क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है ना, थैंक यू। पढ़िए और अपने आप के लिए लड़िए। धन्यवाद।